देखिए प्रबोध से है। प्रश्न नंबर सत्रह देखिए, बेज प्रमेय का ही है, इसे पहले एक वीडियो बना चुका हूँ। इसको मैं आपको शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ, जैसे आपको ज़्यादा बड़ा बड़ा लगता है ना कि शॉर्टकट में तो कैसे बना ली इसको देखना, तो सिंपल सा है। देखो प्रश्न को पढ़ना, देखो तीन डिब्बे, पहला दूसरा तीसरा दिया गया है, कभी भी ऐसा तीन तो दिया ना तो फटाफट उसको E one E two E three मान लेना। देखो शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ, तो सीधा क्या मान लेना, ऐसे तीन तो दिया है ना, पहला दूसरा तीसरा, ठीक, तो उसको क्या करना है, पहला वाला को मान लेना, पहला डिब्बा को ई वन मान लेना, मान लो पहला डिब्बा है उसको क्या मान लेना, ई वन, ठीक, शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ, पहला डिब्बा को मान लिए ई वन, और दूसरा डिब्बा है उसको क्या मान लेना, ई टू, तीसरा डिब्बा क्या मान लेना, ई थ्री, शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ, ठीक। तो हमेशा याद रखना, जैसे इसमें हमको निकालना है पी ई वन निकालना है, तो अब क्या होगा, एक बटा तीन होगा। फिर अगर निकाले पी ई टू निकाले, पी ई टू, तो ये भी क्या होगा, एक बटे तीन होगा। फिर निकाले P E three, P E three, ये भी क्या होगा, एक बटे तीन हुआ। क्यों हुआ, देखो इसमें तीन ठो है तो तीनों में से किसी का भी सिलेक्शन कर सकते हो, तो एक दो तीन, तो टोटल को लिख लेना नीचे में, और तीनों में से एक ठो थैला को ले, एक ठो डिब्बा को लेना है तो एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन। पिछले वाले में क्या किए थे, एक बटे दो आया था, एक बटे तीन हो गया। अब देखो उसके बाद क्या याद रखना, इसका तो ऐसा निकालना ही है सब में, हाँ, पी ए बटा ई वन, ऐसे शॉर्टकट याद रखना, पी ए बटा ई टू, उसके बाद देखो पी ए बटा ई थ्री, ऐसा सब में निकालना है, बस इसको याद रख लो। तीन ठो है तो ए वन ए ई मतलब E one E two E three, दो ठो है तो ई वन और ई टू, ऐसा निकालना है सब में, ऐसा दिमाग में रखना बस, तो बन जाएगा। देखो अब देखना क्या करना है, ए मतलब कुछ भी एक चीज कॉमन है, जैसे इसमें ए में देखो ना, टोटल देख लेना। सबसे पहले देखो इसका मतलब वही है, ए मतलब एक चीज कॉमन होगा। देखो इसमें क्या बोला जा रहा है कि पहला डिब्बा में दोनों सोने के सिक्के हैं, तो देखो क्या बोल रहा है, पहला में क्या बोल रहा है, दोनों सोने के सिक्के हैं, दूसरा में दोनों चांदी के सिक्के हैं, तीसरा में एक सोना एक चांदी है। तो देखो एक डब्बा चुना, यहाँ लिखा है एक व्यक्ति यादृच्छा एक डिब्बा चुनता है, उसमें यादृच्छा एक सिक्का निकलता है, एक सिक्का सोने का है। क्या बोल रहा है, एक सिक्का सोने का है, यदि इस बात की क्या प्रायिकता है कि डिब्बे में दूसरा सिक्का भी सोने का है, तो क्या याद रखना है, पहला भी सिक्का सोना, दूसरा भी सिक्का सोना, और प्रत्येक डिब्बा में दो ही सिक्का है, तो दोनों सिक्के कौन है, तो ध्यान से देखना, इसमें से तीनों डिब्बे में से पहला डिब्बा में दोनों सिक्के सोने के हैं, तो इसी को आपको ध्यान देना है। तो इसमें मेन जो सार कौन सा है, पहला वाला है, तो इसका फार्मूला कैसे बनाओगे, तो इसका ये हो जाएगा इस प्रकार। तो देखो पहला डिब्बा में क्या है, देखो दोनों सिक्के हैं ना, तो ये लिख लोगे, इसको आपको याद रखना है। पहला डिब्बा में है, जो डिब्बा पहला है ना, डिब्बा पहला में क्या है, दोनों सिक्के क्या है, सोने के हैं, तो दोनों सिक्कों के, क्या? सोने के होने की क्या प्रायिकता? तो इसका हो जाएगा पी लिखोगे, देखो डिब्बा पहला को हमने क्या माना? ई वन अब सिक्का वाले क्या मान लेना? ए तो ई वन बटा ए याद रखना। जैसे उसमें ई टू आया था ना, ये ई वन बटा ए है, इसी को याद रखना है। हाँ दोनों सिक्का बोल रहा है तो इसका फार्मूला कैसे बन जाएगा? तो ई वन आ गया ना तो पी ई वन इंटू हो जाएगा पी ए बटा ई वन। अब नीचे में तो सबको जोड़ना E one E two E three सबको तो ये हो जाएगा पी ई वन इंटू हो जाएगा पी ए बटा ई वन प्लस ये हो जाएगा पी ई टू और ये हो जाएगा इंटू पी ए बटा ई टू और ये हो जाएगा P E three E three हो जाएगा इंटू पी ए बटा ई थ्री। क्लियर हुआ? तो इस प्रकार क्या कर सकते हो, इसमें मान रख सकते हो। अब देखो ये हो गया सब चीज, E one E two E three निकाले हैं, इसको याद रखना है, इसमें ई वन है तो ऊपर में ई वन आएगा, बाकी E one E two E three नीचे में आएगा। अब देखो ए बटा ई वन, ए बटा ई टू, ए बटा ई थ्री कैसे निकलेगा, तो इसको याद रखना। पहला में बोला है, पहला में दोनों सिक्का क्या है, सोने का है, तो देखो दोनों सिक्का सोने का है तो याद रखना पहला जो बोला है, पहला में दोनों सिक्का सोनों के सोने का है, तो सोने का सिक्का कितना ठो है, दो ठो। अब दो ठो में से किसी को भी निकाल सकते हो, तो ऊपर में क्या आ जाएगा, दो, तो दो बटे दो कितना हो जाएगा, एक। दूसरा में बोला है सोने का सिक्का ही निकालना है। अब दूसरा में बताओ दोनों सिक्का क्या है, चांदी का है। देखो इसमें दूसरा में क्या है, दोनों सिक्के चांदी के हैं। अब लेकिन हमको सिक्का किसका निकालना है, सोने का, तो उसमें है ही नहीं, तो नहीं है सोने का सिक्का, तो इसलिए क्या हो जाएगा, जीरो। अब तीसरा में देखना, तीसरा में क्या बोला है, एक सोना एक चांदी है, लेकिन हमको निकालना किसको है, सोना को, तो सोना एक ठो है तो एक हो जाएगा, और टोटल इसमें क्या है, सोना और चांदी दोनों है, तो क्या हो जाएगा ये एक बटे दो। समझ में आया? मतलब टोटल सिक्का दो ठो है, अब सिक्का में एक सोना एक चांदी, लेकिन हमको निकालना है सोना को, तो एक बटे दो। समझ में आया? तो ये हो गया एक, ये हो गया जीरो, ये हो गया एक बटे दो। जीरो क्यों आया? क्योंकि इसमें सोना नहीं है, हमको सोना निकालना है, लेकिन उसमें चांदी है तो सोना है ही नहीं, इसलिए जीरो। अब बाकी आप इस फार्मूले में रखकर इसको आगे बना सकते हैं। देखना प्रश्न 21, इसको भी शॉर्टकट कैसे बनाना है। देखो जैसे क्या लिखा है, ए बी सी लिखा है ना, तो ऐसे लिख लेना पी ई वन, तो ई वन में क्या आएगा, पच-, पच्चीस प्रतिशत, तो पच्चीस बटे सौ। फिर लिख लेना P E two, E two में क्या आ जाएगा, पैंतीस बटे सौ। फिर लिख लेना पी ई थ्री, इसमें क्या आ जाएगा, चालीस बटे सौ। तो देखो E one E two E three निकल गया। अब पी ए बटा ई वन, पी ए बटा ई टू, पी ए बटा ए थ्री, तो ए बटा ई वन में पाँच बटे सौ, पाँच प्रतिशत बोला है तो फिर ये चार बटे सौ हो जाएगा, ये दो बटे सौ हो जाएगा, तो ए बटा ई टू, ए बटा ई थ्री, बस यही आपको याद रखना है। P E one E two E three, P A बटा ई वन, ए बटा ई टू, ए बटा ई थ्री। अब इसको याद रखना है मेन, ये देखो खराब बोल्ट जो निकालना है क्या प्रायिकता मशीन बी द्वारा निकाला गया है, तो बी को हम क्या माने हैं, ई टू, तो पी ई टू बटा ए। तो देखो फार्मूला किसी क्या याद रखना, तो देखो मेन फार्मूला क्या बना है, पी ई टू बटा ए। समझ में आया? तो ई टू है तो ई टू ऊपर में रहेगा और नीचे में E one E two E three सब नीचे में रहेगा, बस इतना ही आपको याद रखना है, सिंपल सा है।